दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, आज जो आपके 2 दिसंबर को SSC Delhi police constable का Third Shift का एग्जाम हुआ है, तो इस शिफ्ट में जो 50 सवाल पूछे गए थे जीके में, उसमें से यहाँ पर 46 एग्जैक्ट जीके के सवाल मिल चुके हैं। साथ ही साथ कंप्यूटर के 10 में से 8 सवाल देखने वाले हैं। सभी क्वेश्चन एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करेंगे। वीडियो काफ़ी डिले हो गया, अभी आप देख सकते हो रात्रि के 12 बजने वाले हैं और आपके लिए लगे हुए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। सुबह से लेकर शाम तक रियल क्वेश्चंस के लिए काफ़ी मेहनत लगती है। इसकी pdf file जल्दी Telegram Channel पर मिल जाएगी, जिसके लिंक Description बॉक्स में, तो चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। और वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी candidate SSC CHSL exam की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए फ्री मॉक टेस्ट है जो कि 3 दिसंबर को अनअकैडमी पर कंडक्ट होने वाला है। तो इसके एनरोलमेंट के लिंक आपको Description बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर एनरोल कर लेना, बिल्कुल फ्री है। वहाँ पर आप यदि कूपन कोड अप्लाई करते हो TTGK तो आपकी फ्रीली एनरोल हो जाएगा। साथ ही साथ 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो आप प्लस सब्सक्रिप्शन पर। और इसका जो Analysis किया जाएगा, जो ऑल इंडिया ये मॉक टेस्ट रहने वाला है, मेगा टेस्ट, वो 4 दिसंबर को होगा वाईफाई की टीम के द्वारा। तो ये बेस्ट एजुकेटर के द्वारा आप Analysis भी फ्री देख सकते हो, तो ज़रूर एनरोल कर देना, लिंक Description बॉक्स में है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। स्पेशल thank जिन्होंने यहाँ पर Third Shift के क्वेश्चंस व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। व्हाट्सएप पर मैं क्वेश्चंस नहीं ले पाया, काफ़ी बिजी था, इसलिए टेलीग्राम पर जो भी कैंडिडेट सेंड किए हैं तो 46 हैं, काफ़ी कैंडिडेट के नाम मिस भी हो जाए हैं, तो उनके लिए माफ़ी चाहूँगा। और इसकी pdf file टेलीग्राम पे मिल जाएगी। बाकी फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का वीडियो अलग से डाला हुआ है, वो यदि आपने नहीं देखा तो चैनल पे जाके जरूर देख लेना। स्पेशल thanks जो Third Shift के सवाल सेंड किए, जितेंद्र लोधी, रितेश डांगी, विकास अवस्थी, राहुल शर्मा, बहुत से क्वेश्चंस वेरीफाई किए इन्होंने, अंकुश तोमर है, महादेव है यहाँ, इन्होंने भी बहुत से सवाल भेजे थे, सोनू यादव, विकास अवस्थी, सत्यम, प्रियंका शर्मा, अंकुश तोमर, इन सभी कैंडिडेट ने ये सवाल टेलीग्राम पर सेंड किए। बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए Third Shift का पहला सवाल, लिंगराज मंदिर किसने बनवाया था? तो लिंगराज मंदिर है ये ययाति केसरी, जो कि सोमवंशी डायनेस्टी के शासक थे, ययाति केसरी के द्वारा बनाया हुआ है, 11वीं शताब्दी में बनाया गया था। और ये लिंगराज मंदिर है कहाँ पर? ये ओडिशा प्रांत की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। तो भुवनेश्वर ओडिशा में स्थित है लिंगराज का मंदिर, ययाति केसरी के द्वारा 11वीं शताब्दी में बनाया गया था। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? तालीकोट का युद्ध हुआ था दोस्तों 1565 में, 23 जनवरी 1565 को हुआ था तालीकोट का युद्ध। ये दक्कन के सल्तनत और विजयनगर साम्राज्य के बीच में लड़ा गया युद्ध था, जहां पर विजयनगर साम्राज्य को हार का सामना पड़ना, पड़ा और परिणाम क्या रहा कि विजयनगर की हार और दक्षिण भारत के अंतिम हिंदू साम्राज्य का पतन हो गया, जो कि यहाँ पर तालीकोटा की लड़ाई के समय सदाशिव राय विजयनगर साम्राज्य के शासक थे, उनकी हार हो गई थी। ये दक्कन के सल्तनत और विजयनगर साम्राज्य के मध्य सोलह सौ पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था तालीकोट का युद्ध। एक आपके सवाल था, बौद्ध धर्म जैन धर्म से किस आधार पर अलग है? तो बौद्ध धर्म हो जाएगा, जहां पर ये आपके ऑप्शन दिए गए थे, तो इसमें एक ऑप्शन ये वाला था जो आत्मा में विश्वास में बात करूं बौद्ध धर्म की अपेक्षा, तो ये आपकी आत्मा वाला ये था, बौद्ध धर्म आत्मा में विश्वास नहीं करते हैं और जबकि जैन धर्म में इनकी प्रधानता विद्यमान है, तो इनके आधार पर ये दोनों धर्म अलग कर सकते हो आप। ये आत्मा में विश्वास नहीं करते हैं बौद्ध धर्म। और बौद्ध धर्म की अपेक्षा जैन धर्म में अहिंसा और अपरिग्रह पर अधिक बल दिया जाता है। और मैं अंतर की बात करूँ तो बौद्ध धर्म ने मध्यम मार्ग पर बल दिया है। इसके तहत मोक्ष के लिए कठोर साधना या जो काया कलेश है उसमें विश्वास नहीं किया जाता, परंतु जैन धर्म में मोक्ष के लिए घोर तपस्या और शरीर त्याग को आवश्यक माना जाता है। तो ये प्रमुख अंतर हो जाएंगे जहाँ पर ये बौद्ध धर्म आत्मा में विश्वास नहीं करते हैं, आत्मा में विश्वास से आप ऑप्शन का करेक्ट हो जाएगा उसका। अगला सवाल देखिए, सोलहवीं सदी में किसने चांदी का सिक्का चलाया और उसे रुपया नाम दिया था? सोलहवीं सदी में जो 1540 से 45 में शेरशाह सूरी ने ये सबसे पहले भारत में रुपये का चलन किया था, जो चांदी का उन्होंने सिक्का चलाया था जिसका वेट था ग्यारह पॉइंट छियासठ ग्राम। ये प्योर चांदी का था, लगभग 91.7 परसेंटेज इसमें शुद्ध चांदी थी। जो कि अगला सवाल देखिए, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आए हैं? तो मैं एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत बार कवर करा चुका हूँ। इब्न बतूता है मोरक्को के यात्री थे और मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आए थे। कौन सी रेखा भारत की मुख्य भूमि से गुजरती है? तो यहाँ पर ये जो तीन ऑप्शन दिए गए थे, विषुवत रेखा, मकर रेखा, कर्क रेखा, तो कर्क रेखा करेक्ट हो जाएगी। मैं आपको बता दूं मैप के माध्यम से, ये आपके जो कर्क रेखा है ये इक्वेटर हो जाएगी, भूमध्य विषुवत रेखा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो ये देख सकते हो भारत के ये टोटल आठ राज्यों से गुजरती हैं। बाकी नीचे जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है ये मकर रेखा हो गई और फिर इक्वेटर है, ये भारत से आप देख सकते हो बिल्कुल दोनों ही टच नहीं करती हैं। तो ये तीनों ऑप्शन थे जहाँ पर ये हो जाएगा आपके कर्क रेखा भारत के जो टोटल आठ राज्यों से गुजरती हैं। ये बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है कौन से राज्य से नहीं गुजरती हैं, और इसमें हो जाएगा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम से ये गुजरती हैं। बाकी मैं बात करूं मकर रेखा की और भूमध्य रेखा की, तो ये भी आप देख लेना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट स्टेप के लिए। और मकर रेखा ये टोटल दस देशों से गुजरती है, उसमें अर्जेंटीना, बोत्सवाना, दक्षिण Africa, Australia, Namibia, Mozambique, Madagascar, Chile, Paraguay, Brazil है। विषुवत रेखा की बात करूं मैं इक्वेटर की, तो ये भूमध्य रेखा है, इसकी ट्रिक आप याद रख सकते हो। सीबीआई से जीके क्यू, तो सीबीआई यानी कांगो, ब्राजील, इंडोनेशिया, फिर से यानी सोमालिया और इक्वेडर, कोलंबिया ये हो जाएगा, और जीके यानी ज्ञान, केन्या, कांगो गणराज्य, युगांडा, इनसे विषुवत रेखा ये आप देख सकते हो सबसे नीचे वाली। अगला सवाल, कृष्ण राजा सागर बांध किस नदी पर है? तो कृष्णा राजा सागर बांध ये कावेरी नदी पर है, इनकी ट्राइब्यूटरी है हेमावती और लक्ष्मण तीर्थ नदियां ये आपस में मिलती हैं, वहीं पर ये बांध है कृष्णा राजा सागर बांध, कावेरी नदी वहां पर करेक्ट हो जाएगा। किस राज्य में है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। निर्माण हुआ था 1932 में, एम विश्वेश्वरैया ने इसका निर्माण कराया था। अगला सवाल देखिए, अनंतगिरी की पहाड़ियाँ किस राज्य में है? और अनंतगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं ये हो जाएगी तेलंगाना राज्य में, और विकाराबाद डिस्ट्रिक्ट के तेलंगाना राज्य में है अनंतगिरी की पहाड़ियाँ। गैसों के बारे में सही स्टेटमेंट का आपके सवाल था, तो गैसों का आकार और आयतन निश्चित नहीं होता है, जो आपके करेक्ट स्टेटमेंट उसमें दिया गया था, आंसर करेक्ट हो जाएगा, गैसों का आकार और आयतन अनिश्चित होता है।
विद्युत वाहक बल को मापने का यंत्र कौन सा है? तो विद्युत वाहक बल है उसको मापने का जो यंत्र है वो हो जाएगा आपके पोटेंशियोमीटर या फिर विभवमापी। इसका मात्र क्या होता है? वोल्ट होता है जो। नेक्स्ट वन यहाँ पर ताप की एसआई यूनिट आपकी पूछी थी तो इजी हो जाएगा, केल्विन है, के से डिनोट करते हैं, ये तापमान की एसआई यूनिट हो जाएगी। नेक्स्ट वन देखिए थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, जो सापेक्षिकता का सिद्धांत है, जो विशिष्ट सापेक्षिकता का सिद्धांत है, तो ये सापेक्षता का सिद्धांत दिया था theory of relativity Albert Einstein ने 1905 में दिया था और अल्बर्ट आइंस्टीन को आधुनिक भौतिकी का पिता भी कहा जाता है। अगला सवाल, ताप दृढ़ प्लास्टिक कौन सा है? तो ताप दृढ़ प्लास्टिक वे होते हैं जो रिसाइकल नहीं किया जा सकता है, यानी एक बार गर्म कर दिया तो वो दोबारा मुलायम नहीं होते हैं, तो गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं, दोबारा गर्म करने पर मुलायम नहीं होंगे, तो ये ताप दृढ़ प्लास्टिक है। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, जैसे कि आपके एग्जाम्पल में बेकेलाइट जो होगा ऑप्शन में, ताप दृढ़ प्लास्टिक कौन सा, बेकेलाइट है, मेलामाइन है, तो ये सभी ताप दृढ़ हो जाएंगे। और संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है, ये आपके पूछा गया था। एसएससी बहुत बार इनसे सवाल पूछता है कि एक तो संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है, सेकंड इनकी अध्यक्षता कौन करता है, आज पूछ लिया किस अनुच्छेद के तहत बुलाया जाता है, जो एक्स्ट्रा फैक्ट में बताया हुआ सवाल है। तो संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत बुलाने का प्रावधान है, तो राष्ट्रपति 108 के तहत बुलाते हैं। और जो इसकी अध्यक्षता की जाती है वो लोकसभा के स्पीकर के द्वारा की जाती है, जो कि अनुच्छेद 118 में वर्णित है। यदि लोकसभा का स्पीकर अनुपस्थित रहता है तो लोकसभा उपाध्यक्ष के द्वारा अध्यक्षता की जा सकती है। दोनों ही की अनुपस्थिति में राज्यसभा के उपसभापति, सभापति राष्ट्रपति नहीं कर सकते है क्योंकि वो होते ही नहीं सदस्य, तो राज्यसभा के उपसभापति के द्वारा की जा सकती है यदि दोनों ही अनुपस्थित हो जाए। संसद के द्वारा आईएएस एंड आईपीएस का पद किस अनुच्छेद के तहत सर्जित है? तो भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा संविधान के अनुच्छेद 312 की तर्ज पर संसद के द्वारा गठित है, तो आर्टिकल 312 हो जाएगा। राष्ट्रपति के द्वारा वित्त आयोग का गठन कितने वर्ष बाद किया जाता है? तो ये पाँच वर्ष के बाद किया जाता है। वित्त आयोग का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, जो कि एक संवैधानिक निकाय है। किस आर्टिकल के अंतर्गत किया जाता है? तो अंतर्गत है ये आर्टिकल 280। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं और प्रथम वित्त आयोग स्थापित हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। वर्तमान में कौन सा वित्त आयोग है? तो ये आपका रिसेंट 2017 में जो पंद्रहवां है, एन के सिंह इनके अध्यक्ष हैं। अगला सवाल, राज्यपाल किसके प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहते हैं? तो राज्यपाल है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं, यानी जब राष्ट्रपति चाहे तो उन्हें हटा भी सकते हैं। छत्तीसगढ़ के सुआ नृत्य में महिलाएं किस पक्षी की तरह मुंह बनाती हैं? तो छत्तीसगढ़ का सुआ नृत्य है तो उसमें महिलाएं हैं, ये पक्षी है तोता। सुआ का अर्थ हो जाएगा तोता, स्त्रियां तोते के माध्यम से संदेश देते हुए गीत गाती हैं। सरहुल नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? रिपीटेड सवाल है, अब की बार एसएससी के द्वारा पूछा हुआ है। झारखंड, सरहुल डांस है ये झारखंड का है। और पोनंग उत्सव किस राज्य का है? तो पोनंग जो नृत्य है, डांस उत्सव भी है, ये अरुणाचल प्रदेश का है पोनंग।
जोरम मेगा फूड पार्क कहाँ पर है? जोरम मेगा फूड पार्क है मिजोरम में। और अब की बार एसएससी ने एक और सवाल पूछा था, जो मध्य भारत का ये पहला फूड पार्क पूछा था कि मध्य भारत का प्रथम फूड पार्क कौन सा है, वो है देवास में अवंती मेगा फूड पार्क, ये मध्य प्रदेश में है। और जोरम आज पूछा है तो ये मिजोरम हो जाएगा। 2018 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पर आयोजित हुए थे? तो 2018 के जो कॉमनवेल्थ गेम है ये आयोजित हुए थे गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में। और नेक्स्ट आपके 2022 के जो कॉमनवेल्थ गेम होने वाले हैं वो बर्मिंघम इंग्लैंड में होंगे। अगला सवाल देखिए, अटल पेंशन योजना में अधिकतम आयु कितनी हो सकती है? तो अटल पेंशन योजना है ये 18 से 40 वर्ष तक आप अप्लाई कर सकते हैं, तो 40 वर्ष मैक्सिमम हो जाएगी। और अटल पेंशन योजना के तहत कम से कम हज़ार रुपये और अधिकतम पाँच हज़ार रुपये की मासिक पेंशन मिल सकती है। आपने कितना डिपॉजिट किया है, इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग, और ये आपको पेंशन मिलेगी साठ वर्ष की उम्र के बाद मिलेगी। इस योजना का लाभ कौन उठा सकते हैं? तो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए ये योजना है जो कि मई 2015 में शुरू हुई थी। यहाँ पर एक अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हो जाता है, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। आप कमेंट करके बताना क्या दोनों ही सवाल पूछे गए थे या फिर एक था इनमें से, क्योंकि एक कैंडिडेट ने ये भी भेजा है तो मैंने दोनों को एक साथ ऐड कर दिया है। यदि ये सवाल अलग से था, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना किनके द्वारा संचालित की जाती है, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है तो एल आई सी के द्वारा संचालित योजना है जो कि 60 वर्ष या इससे अधिक के सीनियर सिटीजन इसमें निवेश कर सकते हैं। अधिकतम उम्र की सीमा नहीं है, एक व्यक्ति अधिकतम 15 लाख रुपए में अधिकतम निवेश कर सकता है इसमें। अगला सवाल, जीएसटी में अधिकतम टैक्स रेट कितनी है? तो जीएसटी में 18 भी है, 28 भी है, तो अधिकतम मैक्सिमम जो रेट स्लैब है वो 28 परसेंटेज हो जाएगा। स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत कितना लोन दिया जा सकता है? तो न्यूनतम इस स्कीम के तहत 10 लाख रुपए का लोन दिया जा सकता है। स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत 10 लाख से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का लोन दिया जा सकता है। और ये स्कीम शुरुआत हुई है 2016 में और ये योजना अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग और महिला, जो महिला कारोबार इन सभी में उनको मिलता है ये लोन। अप्रैल 2020 में किस राज्य की तीन बैंकों का विलय कर दिया हो गया है? तो ये उत्तर प्रदेश इसमें करेक्ट होना चाहिए यदि ये क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें पूर्वांचल बैंक, काशी गोमती संयुक्त ग्रामीण बैंक और बड़ौदा यूपी ग्रामीण बैंक का विलय, और ये हो जाएगा बैंक बड़ौदा यूपी बैंक के नाम से इन तीनों बैंकों का विलय हुआ है उत्तर प्रदेश में। बाकी मैं बात करूं अभी जो मर्जिंग हुई है जो पब्लिक सेक्टर बैंक की, जो पहले 22 थी अब टोटल 12, अभी वर्तमान में कितनी है पीएसयू पब्लिक सेक्टर बैंक, वो 12 बैंक है। तो ये जो पब्लिक सेक्टर की बैंक 12 बैंक हैं, इनमें जो विलय हुआ आदर्श बैंकों का वो ज़रूर आप देख के जाना, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे आने वाले कोई भी रेलवे का एग्जाम हो। तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का पीएनबी में हुआ है, सिंडिकेट बैंक का केनरा बैंक में, आंध्रा बैंक व कॉर्पोरेशन बैंक का यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, इलाहाबाद बैंक का इंडियन बैंक में विलय हुआ है। वाणिज्यिक बैंकों को लोन देने की अधिकतम सीमा कितनी है? तो मॉनेटरी पॉलिसी से यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है, लगभग प्रत्येक सेट में जरूर देख के जाना। जो आपके रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, एसएलआर है, कैश रिजर्व रेशियो है, तो इनकी जो परिभाषाएं देख के जाना, वहाँ से आपके क्लियर हो जाएगा। वाणिज्यिक बैंक को लोन देने का अधिकतम सीमा है, तो अभी देखिए जो एसएलआर रहता है, स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, तो ये आपके स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो वैधानिक तरलता अनुपात है। इनके आधार पर अधिकतम लोन कोई भी वाणिज्यिक बैंक है, कमर्शियल बैंक है, अपने ग्राहकों को कितना दे सकती है। तो एक फिक्स्ड डिपॉजिट जमा कराना होता है, जैसे कि अभी यहाँ पर आरबीआई ने फिक्स कर रखा है एसएलआर अट्ठारह परसेंटेज है। जैसे कि किसी भी बैंक में कितना भी लिक्विडिटी, कितना भी धन है, कितने भी रुपए हैं, यदि आपने डिपॉजिट कराया है तो ऐसा नहीं बैंक सारे के सारे लोन दे देगी, तो कुछ वो अपने पास रखेगी, एसएलआर जो रहेगा वो रिजर्व रखेगी ताकि दिवालिया न हो जाए बैंक। तो रिजर्व बैंक को बैंकों के लिए एसएलआर की सीमा चालीस फीसदी और न्यूनतम शून्य फीसदी तक भी रखने का अधिकार है। तो अधिकतम है वो चालीस परसेंटेज यहाँ पर एसएलआर की सीमा रखी जा सकती है, उसके अकॉर्डिंग लोन दिया जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए, ट्राई के अध्यक्ष कौन है? टीआरएआई के अध्यक्ष हैं पीडी वघेला, जो कि एक अक्टूबर 2020 को नियुक्त हुए हैं ट्राई के अध्यक्ष। ट्राई यानी telecom regulatory authority of India, जो स्थापित हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट वन, आईसीसी के अध्यक्ष पद पर चार साल कार्यकाल के बाद हाल ही में इस्तीफा किसने दिया है? करेक्ट हो जाएगा दोस्तों शशांक मनोहर ने यहाँ पर 24 नवंबर 2020 को, ये तो नए बने हैं लेकिन इन्होंने दे दिया है, अभी जुलाई में शायद इस्तीफा दिया था और शशांक मनोहर ने, जो कि 2015 में आईसीसी के चेयरमैन पद संभाला था। और वर्तमान में जो 24 नवंबर 2020 का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हो जाता है कि आईसीसी के चेयरमैन कौन नियुक्त हुए हैं, तो ये न्यूजीलैंड क्रिकेट के प्रमुख ग्रेग बार्कले को यहाँ पर आईसीसी चेयरमैन की जिम्मेदारी सौंपी गई। मतलब वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष जो चेयरमैन है वो कौन है? ग्रेग बार्कले हैं। और शशांक मनोहर ने इस्तीफा दे दिया है, जो चार साल का कार्यकाल था। इनका कार्यकाल होता कितना है? तो नियम के अकॉर्डिंग अध्यक्ष पद का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। शशांक मनोहर ने तीन वर्ष का कार्यकाल किया, नेक्स्ट सेकंड टेन्योर में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अगला सवाल, एमसी मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है? तो ये हो जाएंगे आपके मुक्केबाजी, और वे मणिपुर राज्य की रहने वाली, तो मणिपुर मुक्केबाजी की है खिलाड़ी। ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता एकमात्र भारतीय, यहाँ पर इंडिविजुअल की बात हो रही है, बाकी भारत ने टोटल सौ नौ गोल्ड मेडल जीते हैं ओलंपिक में, वो बाकी सारे आठ मेडल हॉकी में हो जाएगी जो टीम स्पर्धा है। बाकी यहाँ पर इंडिविजुअल की बात करो, ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता एकमात्र भारतीय हैं अभिनव बिंद्रा है। शूटिंग में है, इन्होंने 2008 बीजिंग ओलंपिक में मेंस 10 मीटर एयर राइफल पे गोल्ड मेडल जीता था। टोटल भारत में ओलंपिक में 28 मेडल है, नौ गोल्ड, सात सिल्वर, बारह ब्रॉन्ज। किशन महाराज का वाद्य यंत्र कौन सा है? तो तबला प्लेयर है किशन महाराज है, ये तबला प्लेयर है। एक सवाल था किल्लम चंद्रशेखर का वाद्य यंत्र, एग्जैक्ट ये सवाल नहीं मिला है, किसी को पता है तो जरूर कमेंट करना। हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है? तो संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि जो नियुक्त किया गया है वो टी एस त्रिमूर्ति को किया गया है, इससे पहले थे सैयद अकबरुद्दीन। नेक्स्ट वन देखिए, the ADB has appointed as a vice president. तो एडीबी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक जिसका हेडक्वार्टर फिलीपींस मनीला फिलीपींस में है, उन्होंने किसे वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया है अपने प्राइवेट सेक्टर ऑपरेशन और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के लिए? तो अशोक लावासा को किया है यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया है। एडीबी की स्थापना 1966 को हुई थी और मनीला फिलीपींस में उसका हेडक्वार्टर है। कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पर, ये आपके पूछा था। ओके, तो ये आपके मध्य प्रदेश में है, एग्जाम में रिपीट होता सवाल। कान्हा नेशनल पार्क और कोलेरू झील है आंध्र प्रदेश में, जो एक मीठे पानी की झील है, कृष्णा जिले में आंध्र प्रदेश में है कोलेरू। प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो ये अनुच्छेद 75 के तहत है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। तो ये आर्टिकल 75 का सवाल था। अगला सवाल देखिए, सुरकोटाडा पुरातात्विक स्थल कहाँ पर है? तो सुरकोटाडा जो पुरातात्विक स्थल है ये गुजरात में स्थित है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल हो जाएगा पुरातात्विक स्थल। एक आपके सवाल था वन धन योजना, इनको कौन पोषित करेगा, इसके रिगार्डिंग एक सवाल था। तो वन धन योजना है ये जनजातीय मामलों के मंत्रालय और ट्राइफेड की एक पहल है जो जनजातीय लोगों के लिए आजीविका उत्पादन को लक्षित करती है। प्रकाश तंतु जो ऑप्टिकल फाइबर है ये किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? तो ये आपके टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या फिर कह सकते हो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है प्रकाश तंतु। राज्यपाल कितने एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सकते हैं? तो राज्यपाल हैं वो विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सकता है। अभी फिलहाल राष्ट्रपति जो लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर रहे थे वो समाप्त कर दिया गया है। दलाई लामा की एक पुस्तक से सवाल था तो मैं इसकी बात करूं तो ये हो जाएगी आपकी उनकी बायोग्राफी है, the holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography है, जो कि तेंजिन गैशी और तेहोंग के द्वारा लिखी गई है। और अगला सवाल देखिए, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल तो वो है विलियम बेंटिंक। ट्रिक याद रख सकते हो, रॉबर्ट है विलियम की मौसी। रॉबर्ट यानी जो प्रथम पद था वो बंगाल के गवर्नर का था, वो था रॉबर्ट क्लाइव का। उसके बाद बंगाल के गवर्नर जनरल का पद सर्जित हुआ था जो हेस्टिंग्स हो जाएंगे, रॉबर्ट हैं। फिर आपके भारत का पहला गवर्नर जनरल हुआ था तो ये रॉबर्ट विलियम बेंटिंक हो जाएंगे। उसके बाद भारत का पहला वायसराय कैनिंग, फिर स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल माउंटबेटन और फिर भारतीय हो जाएंगे सी राजगोपालचारी। द्वितीयक क्षेत्र से संबंधित है तो प्राथमिक क्षेत्र से हो जाएंगे जो कृषि, वानिकी, पशुपालन, मत्स्य पालन, मुर्गी पालन और जो रॉ मटेरियल जितने भी है वो प्राथमिक सेक्टर हो जाएगा। उसके बाद सेकेंडरी में आपकी जो उद्योग है, इंडस्ट्री है, विनिर्माण शामिल रहेगा। सेकेंडरी में जो पूछा था तृतीयक क्षेत्र में जो व्यापार, परिवहन, सेवा क्षेत्र के हैं सबसे बड़ा योगदान संचार, बैंकिंग, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सभी सेवाएं हैं। हैदराबाद की स्थापना कब हुई है ये सवाल था तो पंद्रह सौ इक्यानवे में हुई है। रिपीटेड सवाल है मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा। अब देख लेते हैं यहाँ पर देखिए पचास में से फोर्टी सिक्स जीके के सवाल हो चुके हैं। कंप्यूटर के सवाल आठ सवाल मिले हैं। कौन सा सर्च इंजन नहीं है तो गूगल है, बिंग है, चौथा ऑप्शन कुछ अजीब सा था बाइडू करके ऐसा कुछ, सफारी है तो ये सर्च इंजन सफारी इसमें आपके वेब ब्राउजर है, सर्च इंजन नहीं है। सेव एज की शॉर्टकट की है, इजी सवाल हो जाएगा, बहुत बार मैं बता चुका हूँ। एफ ट्वेल्व है सेव एज की शॉर्टकट की है। कोई भी डॉक्यूमेंट किस एड्रेस में किस नाम से आप सेव करना चाहते हो उस केस में। और कंट्रोल एस हो जाएगा सेव की शॉर्टकट की है और इसके स्थान पर शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व भी लाइक सेव का काम करेगी, ये भी आगे सवाल भी पूछा हुआ है। कंट्रोल एस की तरह अल्टरनेटिव शॉर्टकट की है तो सेव की जो कंट्रोल एस की तरह अल्टरनेटिव है वो आपकी हो जाएगी शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व अकेला सेव एज हो जाएगा। सेव और सेव एज में क्या अंतर है, तो सेव एज में आप कोई भी फाइल है किसी डिजायर्ड फोल्डर में आप सेव कर सकते हो किसी भी नाम से, लेकिन सेव में जहां पर पहले थी ऑलरेडी वहां पर हो जाएगी। तो शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व है, ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का document like save control S का तरह का एस की तरह काम करेगा। मैं प्रिंट प्रीव्यू की बात करूँ, इंपॉर्टेंट फैक्ट आने वाले शिफ्ट के लिए प्रिंट प्रीव्यू है। प्रिंट से पहले कैसा दिखेगा, तो कंट्रोल के साथ एफ टू है। और print a document in Microsoft Word, तो आप देखिए कंट्रोल के साथ पी से प्रिंट हो जाता है, तो उसके अल्टरनेटिव यहाँ पर पूछ रहे तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व हो जाएगी, जैसे कि आज पूछ लिया अल्टरनेटिव सेव की शिफ्ट एफ ट्वेल्व। अगला सवाल, shortcut key to open a new incognito tab in Chrome. तो क्रोम में यदि आप प्राइवेट ब्राउजिंग करना चाहते हो, किसी को कुछ ऐड वगैरह आती है ना, कई बार कुकीज़ वगैरह आपका सेव कर लिया जाता है, लेकिन यदि आप प्राइवेट ब्राउजिंग करेंगे तो आपकी ऐड वगैरह नहीं शो होगी, आपने क्या सर्च किया है वो पता नहीं चलेगा, आपकी गूगल आईडी पे कुछ भी सेव नहीं होगा। तो उसके लिए एक इनकॉग्निटो टैब का आप इस्तेमाल कर सकते हो क्रोम ब्राउजर में। और यहाँ पर शॉर्टकट की है वो कंट्रोल शिफ्ट के साथ एन रहेगी, इनकॉग्निटो टैब की कंट्रोल शिफ्ट और एन। और गूगल क्रोम में न्यू टैब ओपन करने के लिए कंट्रोल प्लस टी हो जाएगी। और पावर पॉइंट में यहाँ पर कुछ शॉर्टकट की बता देता हूँ एग्जाम में आने वाले शिफ्ट के लिए। तो न्यू प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए कंट्रोल एन हो जाएगा, न्यू स्लाइड ऐड करने के लिए कंट्रोल एम है, एफ फाइव है जो कि ये आपके start the presentation from the beginning है, प्रेजेंटेशन है स्लाइड शो के लिए एफ फाइव। एक आपके सवाल था फैक्टोरियल से था, पाँच माइनस चार था, तो फैक्टोरियल का इजी सवाल कल भी मैंने बताया था, फैक्टोरियल से जो भी सवाल आ जाए तो ये बोर्ड मास के नियम से फैक्टोरियल आपको करना है पाँच माइनस चार। तो सबसे पहले कोष्टक हल कर दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा फैक्टोरियल एक। अब आपको पता है जीरो का फैक्टोरियल एक होता है और एक का भी फैक्टोरियल एक ही होता है, तो एक का एक हो जाएगा। एम एस एक्सेल में सबसे राइट साइड में कौन सा बार होता है, तो ये आपके सेकंड शिफ्ट में भी था, यहाँ पर भी पूछ लिया एम एस एक्सेल में सबसे राइट साइड में दिए आपके एक्सेल सीट है, सबसे राइट साइड में यहाँ पर जो बार होता है वो आप स्क्रॉल करने का है तो वर्टिकल रहता है, नीचे हॉरिजॉन्टल, तो ये वर्टिकल स्क्रॉल बार हो जाएगा। One formula was given in B four जो सेल है उसको पेस्ट करना था एफ टेन में, तो फॉर्मूला एफ टेन में कौन सा होगा, तो शायद यहाँ पर सेम फॉर्मूला रहने वाला है, तो इसका मैं थोड़ा डाउट है, आप कमेंट करके बता देना जिनको भी पता है। पी ओ पी थ्री में तीन का मतलब, और इसमें शायद आपके फर्स्ट स्टेप में पूछा था पी ओ पी की फुल फॉर्म जो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल हो जाएगी, और इसका वर्जन थ्री है वो रिसीविंग ईमेल को रिसीव करने के लिए है, एक स्टैंडर्ड मेल वर्जन हो जाएगा, प्रोटोकॉल यूज किया जाता है ईमेल रिसीव करने के लिए। तो यहाँ पर पूछे गए टोटल आपको मैंने 54 सवाल बता चुका बता दिए हैं, जो कि आपकी देखिए यहाँ पर ये pdf file पूरी हो चुकी है, जो 2 दिसंबर के All Shift का जो जल्दी आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कर देना। धन्यवाद।